हाई तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इन ओपरेटर के बारे में इन ओपरेटर किस तरीके से काम करता है इन ओपरेटर का यूज क्या है मैं आप लोगों को थोड़ा सा डिसकस कर देता हूँ जैसे मान लो कि मेरे पास एक टेबिल है एक टेबिल है मेरे पास और उसमें मेरे को ये बोला जाता है कि आप ये बताईए कि इस टेबिल में जो मेरी एमपलोई नाम से कोई कमपनी है और उसकी मेरी पास एक टेबिल बनी हुई है मुझे पूछा जाता है कि सर आप ये बताइए कि आपकी कमपनी में सीकर से और जैपूर से कौन-कौन लोग काम करते हैं उनके डेटा बताइए जो सिर्फ सीकर और जैपूर से काम करते हैं मेरे पास में जो मेरे टेबिल है उसमें बहुत जार नियू यूर्क, सीकर, सीकर, उत्तर प्रदेश, जैपूर, जैपूर, हरियाना, आसाम, यूपी, जैपूर, जैपूर, कई जगों से काम करते हैं अब इसमें तो आप नॉर्मल देख के बता देंगे, लेकिन अगर सोचिए कि अगर वोई आधार का डेटाबेस और उसमें बोला जाए कि जैपूर में रहने वाले लोग कौन-कौन से हैं, उनके बारे में बताओ, बस वहीं पर ही इन उपरेटर का यूज होता है अब एक किस तरीके से काम करता है इसको हम लोग देख लेते हैं, इसके लिए simple जो syntax होगा वो कुछ ऐसा ही होगा, select all from table name जो की मेरा है employee, मैं आपको पूरा करके practical बताऊँगा, ओके, next हम लोग लिखेंगे where, where, क्या, मैं क्या चेक करता हूँ, मैं address देख लेता हूँ, where address, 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 in, और अंदर देंगे हम लोग condition जो भी हमें दिखनी है, जैसे seeker and जैपूर, अब मेरे पास में जो table बन के आई ही, उसमें उन लोगों के data रहेंगे, उन लोगों के data रहेंगे, जो seeker और जैपूर में रहते हो, ये आप address की जगे पर आप salary भी डाल सकते हैं, age भी डाल सक सकते हैं, कुछ भी आप install कर सकते हैं, कुछ भी आप लिख सकते हैं, इसको हम लोग करके देखते हैं, किस तरीके से होगा, मैं चलता हूँ मेरे system पे और हम मैं आपको पहले तो ये दिखाता हूँ कि अपनी जो table है, वो है कौन सी, table जो है, उसमें data क्या-क्या है, तो select from employees, table क नाम ही, ये data मेरे table के अंदर है, जिस table का नाम है, employee, अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, मैं address निकालता हूँ, जो मैंने आपको करके बताया था, उसमें ही करते हैं हम लोग, और अब यहां डग लेगा, डबल-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o इन मतलब कि सीकर में हो, वो और जैपूर में हो, जैपूर, देख सकते हैं आप, मेरे पास जो data हैं, उनका address रिवो यह जो सीकर और जैपूर है, सीकर और जैपूर के ही data हुझे मिले हैं, तो इस तरीके से हम लोग यह कर सकते हैं, अब यह यह use कहां आते हैं, अगर मान कोई स्कूल है और उसे पूछा जाता है कि उन स्टुडेंटों के नाम चाहिए उन स्टुडेंटों के ही डिटेल चाहिए जो आउट ओफ स्टेट है या कोई स्पेशल स्टेट जैसे मैंने बोल दिया कि कोई राजसान का है कोई महरास्टर का है या कोई अगर मैं बोलता हूं कि सीकर कोई जैपूर जगे से है, कोई अलवर जगे से है, उनी का ही डेटावेस मुझे चाहिए, तो ये इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं, अब इसमें एक चीज और होती है, मुझे complete value नहीं लेकर, मुझे सिर्फ detail चाहिए, ऐसे student की, जो सीकर में रहता है, सीकर में रहता है, उसका नाम और उसकी age क्या है, बस मुझे उसका complete detail नहीं चाहिए, मुझे surname नहीं चाहिए, मुझे salary, उसका address, मुझे DOB, मुझे date of joining ये नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ उसका नाम और age चाहिए, जो सीकर में रहता है, इसका command क्या होगा, in operator से ही, इसको हम होगा तो मैं लिकुम का सलेक्ट करो ओल नहीं मुझे क्या चाहिए मुझे नेम चाहिए एंड नेम और क्या चाहिए मुझे एज चाहिए फ्रोम टेबल का नाम और टेबल का नाम है अपने एमप्लोई हम फिर सिंपल सिंपल सी चला दें एक कि पितने बीदे सकते हैं तो मैं फिलाल सिकर का हीं चेक कर रहा हूं हम चेक करते हैं, देखो, सीकर में दो लोग थे, ये address पे आए, सीकर में दो लोग थे, आप देख सकते हैं, हमारी main table में भी आप देख सकते हैं, सीकर से सिर्फ दो लोग हैं, वाकि कोई भी सीकर से नहीं है, सीकर से दो लोग हैं, और उनका नाम है इशान, उनका नाम है इशान and कपिल ओके तो मैंने क्या मेरे को सिर्फ दोर चीज़ चाहिए थी नेम और एज तो इशान और कपिल और उनकी एज 1770 आप देख सकते हैं तो इस तरीके से आप इन उपरेटर लगा सकते हैं और इन उपरेटर को आप यहां यूज में ले सकते हैं and according to your situation and condition आप इसको कहीं भी यूज में ले सकते हैं मैंने आपको यह बताया है कि इसका यूज इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं ओके तो थैंक्यू सो मच